बुरहनपुर जिले के धुलकोट के सुकता फालिया में वनरक्षक कमलेश रगवनसी ने एक ऐसी शिक्षा की अलग जगाई है कि अब आदिवासी बच्चे भी उनसे प्रेरीतों कर रोजाना आंगनवाडी केंडर पहुच रहे हैं यह अपनी नोकरी से मिलने वाली रासी से इन बच्चों को शिक्षा शामगरी का वित्रण कर रहे हैं जिस आगनवाडी केंडर में नाम मातर के बच्चे पहुचते थे लेकिन आज वहाँ पर 100% बच्चे नजर आ रहे हैं यह सब कुछ हुआ है वनडिक्षक कंपलेश रग्वनसी के नवाचार से जिन के दिवारा आदिवासी समाज के बच्चों को शिक्षा के शित्र में आगे बढ़ाने के लिए यह काम किया जा रहा है शिक्षा के सेत्र में इस नवाचार को लेकर वन रक्षक की जिले में चारो और प्रसंसा हो रही है और उनकी मदद करने के लिए और भी सामाजिक संस्ता के लोग उनसे जूड रहे हैं वन रक्षक कमलेश द्वारा एक आदिवासी बच्चों के लिए कक्षा पहली से कक्षा आठवी तक एक इंग्लिज मिडियम स्कूल का संचालन भी किया जा रहा है लेकिन अब वे आंगनवाडी में पढ़ने वाले बच्चे रोज आंगनवाडी पर पहुचे ताकि वो भी श चिक्षा का घ्यान हो इसके लिए उनके द्वारा नवाचार किया गया है इस अगनवाडी केंडर में आने वाले बच्चों को उनके द्वारा कॉपी किता पैन पैंसिल इसकेल बेक के साथ अन्यसामगरी वित्रित की जा रही है जिस से अब आगनवाडी में 100 प्रतिशत ट्माउक टरफ से गłी किया है और इनहीं के वजह से यह गर्गर आकर प्रयास कर रहे हैं बच्चों को बुला-बुला कर लाते हैं और बच्च आब रहे हैं और यहा इतनी विवस्ताय तो बच्चे इसलिए आ भी रहे हैं और बच्चों को पढ़ने में मज़ा भी आ रहा है लगतार यहां दो तीन साल से पदस्त हूं मेरा पूरा एरिया जाज़तार परेश्ट का आता है उसमें मेरा प्रयास है कि आपको भी ट्राइबल एरिया में इसके लिए मैं लगतार कोर्सिस कर रहा हूं पिछले दो-तीन साल साथ भी किया लेकिन अब जालतर को समाज के लोगों को जोड़ा है जो जोने से क्या मुझे आतिक साता भी मिल रही है उनका सरयोग भी मिल रहा है ताकि मैं और जो शिक्षा से बंचे रह गए है गली वादिवासी बच्चे उनको किसी भी तबिके से लाके उनको अप्छर ग्यान लिसके ताकि उनका भविस्त आमें बढ़ सके जिससे वो दे झाल झाल